सरकार ने प्रधानमंत्री आवास योजना चलाई है ताकि झुग्गी झोपड़ियों में रहने वालों का भी पक्का आवास बन सके, परंतु बड़े अफसोस की बात है कि कौशाम्बी जनपद के कड़ा ब्लॉक के Chaturipur गांव निवासी दिलीप कुमार सहित पंद्रह परिवारों का आज तक आवास न बनने से काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
अब यही समस्या है, घर कच्चा है।
कच्चा घर होने से क्या दिक्कत होती है आपको?
अरे अब यही दिक्कत है, बारिश होता है तो चूने लगता है, गिर पड़ सकता है। अभी छपरा के तले बच्चे रहते हैं बारिश में। उनके पास रामोहन के पास सबके पास गए, प्रधान जी के पास जाते हैं और लोगों से कहते हैं,
प्रधान जी के पास जब आप जाते हैं तो प्रधान जी क्या कहते हैं?
वो कहते हैं कि मतलब अभी नहीं, बाद में आपकी सुनाई होगी, अब आपकी वो निकल जाने दो साल, अगले साल में आपको आ सकती है।
ऐसा आपके साथ कितनी बार हुआ प्रधान जी ने कहा?
कईयों बार हमने कहा है, सब प्रधानों से हम यही बात बोलते हैं बार बार।
सात जने लड़का हैं, दो प्राणी हम हैं।
आपके घर का खर्च कैसे चलता है?
मेहनत मजदूरी करके चलत है।
आपको आवास मिला है?
ना अरे कि घर दुआर बन जाए और का।
हमको हम ये चाहते हैं कि हमको कुछ मिलना चाहिए, कॉलोनी है, आवास को मिलना चाहिए हमको। हमको तो कोई कोई चीज़ मिलता ही नहीं है। तो माने अपना घर द्वार बनवा लेंगे, बच्चे रहेंगे आराम से।
मैं और मेरा समुदाय ये चाहता है कि इन सभी लोगों का जल्द से जल्द आवास बने ताकि इनकी समस्या दूर हो। इस वीडियो को देखने वाले आप सभी दर्शकों से हमारी अपील है कि कड़ा ब्लॉक के वीडियो के मोबाइल नंबर चौरानवे चौवन छियालीस पैंतालीस पचहत्तर पर कॉल कर दबाव बनाएं ताकि इनकी समस्या दूर कराई जा सके। मैं Mahesh Kumar, Uttar Pradesh के कौशाम्बी ज़िले से IndiaUnheard के लिए।